अगर मैं आपको पूछूं अपने बालों को डिस्क्राइब करो तो कैसे करोगे? फ्रिजी, ड्राई, झाड़ू जैसे, अनमैनेजेबल, बेजान, बिखरे हुए और रूखे सूखे। कमेंट करके ज़रूर बताना अपने बालों के बारे में, ठीक है? आज के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक अमेजिंग hair mask. ये hair mask बहुत ही अमेजिंगली आपके बालों की हेल्थ को इम्प्रूव करेगा, आपके बालों को काफ़ी हद तक स्ट्रेट करेगा, शाइन देगा। It's like a home made keratin treatment. आप इसे केराटिन भी बोल सकते हो क्योंकि ये बालों के लिए बहुत ही न्यूट्रिशन भरा पैक है।
इस मास्क को रेडी करने के लिए हमें लेना है राइस। मैंने लिया है हाफ़ कप ऑफ राइस। आपके कुकिंग में जो भी चावल का इस्तेमाल आप करते हो वो चावल आप ले सकते हो, कोई भी राइस आप ले सकते हो। उसे अच्छे से वॉश करना है दो से तीन बार विथ प्लेन वाटर। उसके बाद इसे आपको एक बर्तन में खाली करना है और इसे बॉईल करना है। अब आप चावल डेली बनाते हो तो आपको पता होगा कि कितना राइस में पानी लगता है, तो बस उसके हिसाब से एक ग्लास और एक्स्ट्रा ऐड करना है ताकि एक ताकि बहुत अच्छे से चावल गल जाए। और ग्राइंड करने के लिए भी हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है। और फिर चावल जब बॉईल हो जाएगा तो उसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। आप देख सकते हो चावल ठंडा हो गया, मैंने हाथ से इसे उठाया है। अब फिर इसे मिक्सी में ग्राइंड करना है। अगर आपको लगता है कि चावल में पानी ज़्यादा नहीं है ग्राइंड करने के लिए तो आप अलग से पानी इसमें ऐड कर सकते हो और ग्राइंड कर सकते हो। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है हेयर ऑयल। जो भी हेयर ऑयल आप यूज़ करते हो उसका एक चम्मच भर के आप इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करना है आर्गन ऑयल। आर्गन ऑयल मैंने लिया है लगभग एक चम्मच। ये pure cold pressed argan oil है। अगर आप चाहते हो लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये है अनवेया ब्रांड का मोरक्कन आर्गन ऑयल, तो इसे आप नायका से या फिर फ्लिपकार्ट से परचेज़ कर सकते हो, लिंक चेक कर लेना। अब इन सबको अच्छे से मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इस तरीके का स्मूथ कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट हमें चाहिए। तो अगर आपको लगता है कि ग्राइंड करने के टाइम पानी नहीं है आपके राइस के लिए, तो इसमें आप ऊपर से चावल में पानी डाल सकते हो ताकि अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट रेडी हो जाए। बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर होना चाहिए इसका।
तो आप देख सकते हो कितना क्रीमी hair mask रेडी हो गया है और ये आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कर देता है गाइस। तो do try this.
इस hair mask को अप्लाई करने का कोई रूल नहीं है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि इसे आपको अपने बालों की स्कैल्प पर, लेंथ पर, एंड्स पर बहुत अच्छे से अप्लाई करना है, थिक लेयर में अप्लाई करना है। और जैसे आप मसाज करते हो, हेयर स्पा करवाए होगे अगर आपने, तो उस तरीके से आपको अच्छे से मसाज करते हुए अप्लाई करना है। तो मैं इसे अच्छे से एंड पर लगा लूँगी, बहुत अच्छे से कोट कर लूँगी बालों को। और फिर उसके बाद एक अच्छा सा बन बना लूँगी टाइट, ताकि इसे मैं कवर कर सकूँ with the help of plastic और with the help of shower cap. मेरे पास शावर कैप है तो मैं इसे इस तरीके से कवर कर लूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप पॉलीथीन बैग का इस्तेमाल कर सकते हो।
तो मैंने hair mask लगा लिया है, बहुत अच्छे से अपने सारे बालों को कोट कर लिया है। अब उसके बाद मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपको अपने बालों को कवर करना है with the help of shower cap या फिर पॉलीथीन बैग। अगर आपके पास अगर आपके पास शावर कैप नहीं है तो आप इस तरीके की नॉर्मल जो पॉलीथीन बैग होती है जो हर जगह मिल जाती है, तो उससे भी आप इस तरीके से तो उससे भी आप इस तरीके से कवर कर सकते हो। आपको करके बता रही हूँ ताकि आप इसे खुला ना रखें। अब मैं इस hair mask को रखूँगी अपने बालों पर पूरे एक घंटे के लिए और एक घंटे के बाद मैं इसे वॉश करूँगी विथ नॉर्मल प्लेन वाटर। गर्म पानी से नहीं वॉश करना है बालों को, प्लेन वाटर जो टैप वाटर में जैसा पानी आता है बस उस वाटर से आपको वॉश करना है और फिर आपको कोई भी एक माइल्ड शैम्पू यूज़ करना है।
This is how my hair look after washing. बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेट, शाइनी, स्मूथ हो गए हैं। इसे हाथ लगाने के लिए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप भी इस hair mask को ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। सी।